हेलो फ्रेंडस, आज हम बनाएंगे बीटषोट का डिलिसियस आइस-क्रीम यह बहुत ही क्रीमी बनता है और यह बहुत ही टेस्टि बनता है चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते है कि यहां पर हम एक बड़ी साइज का बीट रूट लेंगे बीट रूट को हम दो के उसके छिलके निकाल लेंगे उसके बाद यहाँ पे हम इसे कद्दू कस कर लेंगे आप कुई भी छन्नी में इसे कद्दू कस कर लीजे या फिर आप इसके बड़े पीस भी कर सकते हैं बीट रूट हमारे हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है बच्चे जनरल इसे कम खाना बसंद करते हैं तो इस तरह से हम इसे आईसक्रिम बना के खिला सकते हैं यह एकदम गरेट हो चुका है अब इसे हम स्टीम कर लेंगे फिर यहां पे हम एक पतिले में पानी लेंगे और उसके उपर एक छन्नी रख दीजिए और जो बीट रूट हमने गरेट किया है उसे इस तरह से इसमें डाल दीजिए लगभग 15 से 20 मिनिट तक हम इसे इसी तरह स्टीम करेंगे बीट रूट जब तक स्टीम होता है तब तक हम यहां पे दूद को भी उबाल लेते हैं मैंने यहां पे दो बावल फूल क्रीम दूद लिया है यह दूद जब तक गरम होता है तब तक यहां पे हम एक बावल में दो से तीन चमज थंडा दूद लेंगे इसमें हम दो चमज कस्टरट पावडर डाल देंगे आप चाहे तो कोई भी फ्लेवर का आइस क्रीम का पावडर भी डाल सकते हैं यहां पे वैनिला फ्लेवर का मैंने कस्टरट पावडर यूज किया है इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर हम आइस्क्रिम का पाउडर यूज कर रहे हैं तो थोड़ा ज्यादा यूज करना है कस्टड पाउडर है इसलिए मैंने दो चमचे लिया है तीन से चार चमच आपके टेस्ट के अकोडिंग चीनी डाल दीजिए यहाँ पे हम दूद को अच्छे से गरम कर लेंगे और साथ में वीट रूट भी अच्छे से स्टीम हो जाएगा दूद को लगबग हमें 5-10 मिनिट तक इसी तरह अच्छे से उबालना है और थोड़ी देर के बाद इसमें हम जो कस्ट्राट पाउडर वाला दूद रेडी किया है वो डाल देंगे जैसे ही कस्ट्राट पाउडर वाला दूद डालेंगे यह एकदम गाड़ा हो जाएगा फिर एक से दो मिनिट तक इसी तरह अच्छे से उबालेंगे गेस की फ्लेम को हम मेडियम कर देंगे और यहाँ पे जो बीट रूट स्टीम करने के लिए रखा है वो भी चेक कर लेते हैं आप इस तरह चम्मच की मदद से देख सकते हैं अगर यह कच्छा लगता है तो इसे थोड़ी और देर हम स्टीम करेंगे दूद यहाँ पे एकदम गाड़ा हो चुका है अब गेस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे थंड़ा होने के लिए छोड़ देंगे बीट रूट भी एकदम स्टीम होके रेडी हो चुका है एकदम पक गया है खोड़ी देर ठंड़ा होने के बाद एक मिक्सर जार में हम उबाला हुआ दूज डालेंगे फिर इसमें दो बड़े चम्मच क्रीम डालेंगे मैंने यहां पर फ्रेश क्रीम यूज किया है आप चाहे तो अमूल का भी क्रीम यूज कर सकते हैं स्टीम किया हुआ बीट डाल देंगे फिर आपको जो भी ड्राइफ्रूट्स पसंद है वो डाल सकते हैं इलाइची का पाउडर भी डाल सकते हैं फिर इससे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे यह एकदम ग्राइंड होके रेडी हो चुका है देखिए एकदम क्रीमी हमारा बीट रूट का आइसक्रीम बनने वाला है इसे हम एक एर टाइट कंटेनर में डाल देंगे और इसे अच्छे से कवर करके फ्रीज कर लेंगे आइसक्रीम को हमें दो से तीन घंटे फ्रीज करना है उसके बाद यह बनके रेडी हो जाएगा आइसक्रीम हमारा लगबग बनके रेडी हो चुका है एकदम red color का हमारा beetroot का ice cream बनके ready है यह ice cream में आप कोई भी flavor add कर सकते हैं आपको इलाइची पसंद है तो आप इलाइची डाल सकते हैं चोकलेट फ्लेवर पसंद है तो चोकलेट या फिर वैनिला का यह बहुत ही tasty होता है और एकदम चटपट बनके ready हो जाता है बनके ready है beetroot का creamy ice cream मेरा यह वीडियो आपको कैसा लगा comment box में ज़रूर बताईए चैनल को अब तक आपने subscribe नहीं किया तो subscribe ज़रूर करिए और bell icon को दबाना ना भुलिए